दोस्तों DeWalt कंपनी का angle grinder machine machine का फील्ड कॉइल का वायर टूट गया है, इसी वजह से मशीन चल नहीं रहा है। तो हमें पहले फील्ड कॉइल को ओपन करते हैं। फील्ड कॉइल ओपन करने के लिए ये जो तरीका है मेरे को सबसे बेस्ट लगा। तो आप ज़मीन पे ठोक के भी खोल सकते हो, उसी से खोलने से जहाँ पे फाइबर हम ठोकते हैं ना, उसमें एक पत्ती होता है, फाइबर से ऊपर में कार्ब रहता है, उसी के ऊपर फैन गार्ड फिट होता है, वो कभी कभार ख़राब हो जाता है। तो हम ऐसे करके कभी नहीं खोलते हैं ज़मीन पे ठोक के, नहीं तो लकड़ी के ऊपर ठोक के। ये जो तरीका है खोलने का मेरे को सबसे बढ़िया लगा। इसमें देखिए यहाँ से वायर टूट गया है, इसमें काला, इसमें बहुत ज़्यादा फासिंग होने से इसमें वायर टूट गया है। सिंगल वायर होता है तो दूसरे जो फील्ड कॉइल होते हैं चाइनीज़ वाला मशीन में जैसे फील्ड कॉइल रहते हैं, उसमें अंदर से वायर को ऐसे दिया नहीं रहते। जो DeWalt कंपनी का मशीन होता है सिंगल वायर से उसमें पंचिंग होते हैं। और दूसरे जो कंपनी का फील्ड कॉइल होता है उसमें अलग से वायर से वो जोड़ा रहता है। तो सिंगल रहने की वजह से कभी कभार इसमें फांसिंग होने से टूट जाता है, ज़्यादा लोड पड़ने से भी ऐसे होते हैं। तो इसमें जो वायर है ना टूट गया है, हम उस वायर को बाहर कर लेते हैं बढ़िया से। देखिए वायर हम बाहर कर लिए हैं। तो हमें इसमें थोड़ा वायर को साफ करने के बाद सोल्डिंग करके हम उसको बढ़िया से उसमें सेट कर लेंगे। हम थोड़ा फास्ट कर लेते हैं। तो आप बढ़िया से साफ़ सफाई दोनों वायर को बढ़िया से साफ़ सफाई कर लेना। उसके बाद आप सोल्डिंग करके उसको जोड़ सकते हो। तो हम इसके ऊपर रख लेते हैं दोनों वायर, मैंने कुछ वायर लेके उसके ऊपर हम बढ़िया से उसको जोड़ लेते हैं। उसके बाद हम इसमें सोल्डिंग करेंगे। जोड़ने के बाद हम आपको दिखा देते हैं कैसे जोड़ना है। तो हम ऐसे करके हर वायर को जोड़ लेते हैं। देखिए दोनों वायर को दोनों साइड से हम निकाल लिए, उसके ऐसे मैंने दूसरे वायर से इसको जोड़ लिए हैं। जोड़ने के बाद हम इसमें सोल्डिंग करेंगे। देखिए इसमें सोल्डिंग भी मैंने कर लिया। उसके बाद इसमें हम थोड़ा मास्किंग उसमें लगा देंगे। हम पहले उसमें जो वेब होता है ना उसको हम सही कर लेते हैं, कहाँ कैसे उसमें रखना है आपको फील्ड कॉइल को। तो उसी दिशा में आपको फील्ड कॉइल को बैठाना है, नहीं तो आप फील्ड कॉइल को मार्किंग करके भी खोल सकते हो। आपको जो सही लगे कर सकते हो। मैं ऐसे करके काम करता हूँ, कभी कभी मार्किंग भी कर लेता हूँ। तो हमें फील्ड कॉइल को बैठाना है। तो हमें वायर को जहाँ पे वायर हम जोड़े थे तो हम मास्किंग टेप से उसको टेप मास्किंग कर लेते हैं। इंसुलेटर उसमें चढ़ लेते हैं। आपके पास स्लीपिंग ट्यूब रहता है तो वो भी दे सकते हो, आपको जो सही लगे।
मेरे पास जो मैं पंखा का काम नहीं करता हूँ, मेरे पास स्लीपिंग नहीं होता तो हम जो कागज़ का टेप है वही हम उसमें चिपका देते हैं। तो हम वेब को थोड़ा देख लेते हैं। देखने के बाद हम बढ़िया से फील्ड कॉल को फिटिंग करेंगे। तो हमें देखना भी पड़ता है कहाँ से उसको हम डालें, बढ़िया से वो फिट भी हो जाए तो हम देख के उसको फिटिंग करते हैं। थोड़ा हम देख लेते हैं, नहीं तो बाद में फिर से खोलना पड़ेगा, वो हमें पहले देख लेना है। तो देखिए बढ़िया से ऐसे आपको दोनों साइड से आपको देख के वायर को सेट करके आपको उसमें फिट करना है। धीरे धीरे करके आप उसको फिट कर लेना। देखिए मैंने फिट धीरे धीरे करके कर रहा हूँ। उसमें जो वायर होता है ना, उसको आपको बाहर करना है बढ़िया से आपको। देखिए मैंने आपको ऐसे हाथों में आपको जो वायर होता है ना, उसको जहाँ पे उसको डाल के बाहर करना है आपको देख लेना है। तो ऐसे कुछ सामान से उसको धीरे धीरे करके वायर को बाहर कर लेना है। तो उसमें दोनों साइड में आपको दोनों को जो कार्बन होल्डर है, उसी के कार्बन होल्डर के दोनों ओर होल रहता है, उसको आपको बाहर करना है। तो आपको ऐसे कुछ वीडियो रख दिखाएंगे जैसे आपको बढ़िया से बाहर कर पाओगे। तो हम इस वीडियो में आपको दे नहीं पाएंगे। इसमें हम जो कस्टमर होता है ना, वो भी मेरे पास में बैठा है, वो भी जल्दी जल्दी कर रहा है, आप बढ़िया से मशीन को तैयार कर के दो। तो इस वीडियो में आपको जो उसमें जो भी तरीका होता है ना, वो दिखाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। कस्टमर नहीं रहेगा तो अच्छा होता है, तो उसको भी जल्दी होता है। हमें भी आपको काम दिखाना है, बस सिखाना है, तो उसमें नहीं हो सकता। तो बाद में जो भी ऐसे कुछ काम आएंगे, कोई नहीं रहेगा तो हम आपको बढ़िया से दिखा के हम उसको बाहर कैसे करना है, कहाँ से उसको रखना है, हम आपको दिखा देते हैं। तो हम ऐसे करके उसको हाथों से मदद से पेश करके उसमें बैठा लेते हैं, नहीं तो उसमें थोड़ा ठोक के भी हम बैठा सकते हैं। तो नीचे वाला जो जहाँ पे स्विच बैठते हैं ना, उसको हमें हटा लेना है। उसके बाद ऐसे करके हम उसको बढ़िया से हाथों से पेश करके बैठा सकते हैं, नहीं तो टक्कर, थोड़ा टक्कर मारने से भी वो बैठ जाता है। तो टक्कर आपको ज़मीन में भी टक्कर से थोड़ा सा दे सकते हो, नहीं तो आप लकड़ी के ऊपर भी उसको ठोक के आपको बढ़िया से सेट कर सकते हो। आपको बढ़िया से इसको फिट कर लेना है। उसके बाद आपको फैन गार्ड को बैठा के देख लेना है, बढ़िया से फैन गार्ड बैठ रहा है नहीं बैठ रहा है।
ये फैन गार्ड ख़राब हो गया है, उसमें एयर पास नहीं होगा, साइड से वो होल हो गया है। तो हम बढ़िया से उसको बैठा, थोड़ा बैठना चाहते हैं तो हम इसको बैठा लेते हैं बढ़िया से। बढ़िया से नहीं बैठेगा तो फैन गार्ड भी बढ़िया से नहीं फिट होगा। देखिए अभी फैन गार्ड बढ़िया से फिट हो रहा है। तो फैन गार्ड देखिए, फैन गार्ड और जो नया वाला फैन गार्ड और जो पुराना DeWalt कंपनी का फैन गार्ड है, ये फैन गार्ड को हम चेंज कर सकते हैं। फैन गार्ड का नीचे वाला जो फाइबर है ना, बहुत ही छोटे हैं, तो ये ऐसे रहने से थोड़ा प्ले हो सकता है। तो हम DeWalt कंपनी का फैन गार्ड मंगा के हम फिटिंग कर सकते हैं। पुराना फैन गार्ड से हम काम चला लेते हैं। फैन गार्ड उसमें होल रहने से फैन गार्ड को आपको फैन गार्ड का जो काम है ना, एयर को बाहर करना बढ़िया से बाहर नहीं होगा। तो आपको फैन गार्ड को चेंज करना है, तभी मशीन बढ़िया से एयर को पास कर पाएगा, उसमें ठंड भी रहेगा, कूल भी रहेगा, नहीं तो कूल नहीं रह पाएगा, थोड़ा हीट होता रहेगा मशीन में। तो हम बैरिंग को चेंज कर लेते हैं, उसमें नया वाला बैरिंग हम फिटिंग करेंगे। आगे वाला 608, पीछे वाला 607 बैरिंग होते हैं। अच्छे से साफ सफाई करने के बाद उसमें हम बैरिंग फिटिंग करेंगे। दोनों बैरिंग चेंज करने के बाद हम मशीन को फिटिंग कर लेंगे बढ़िया से। रबर के बाहर करने के बाद हम छोटे पुलर की मदद से पीछे वाला बैरिंग भी ओपन कर लेते हैं। ऐसे कुछ पुलर आपके पास रहेगा तो आप बढ़िया से बैरिंग को ओपन कर पाओगे। आप ये छोटे पुलर बहुत ही अच्छे होते हैं, मार्केट में आप खरीद सकते हो, नहीं तो ऑनलाइन से भी आप मंगा सकते हो। ऐसे पुलर मैंने बहुत दिन पहले दो ख़रीदा था, मैंने एक पुलर ख़राब कर दिया था, अभी मेरे पास एक पुलर है। ये पुलर मेरे पास बहुत दिन से रखा हुआ है। मैं चार से पाँच साल एक पुलर से हम काम कर रहे हैं। तो इसमें बैरिंग जो प्लेस है ना, थोड़ा प्ले रहता है। नया आर्मेचर ले लो उसमें भी ऐसे होता है, जो पुराना आर्मेचर होता है उसमें भी रहते हैं। तो हमें थोड़ा टाइट करने के लिए हम डेंडाइट डाल लेते हैं, थोड़ा डेंडाइट डालना है, नहीं तो आप ज़्यादा डालने से बैरिंग जब भी नीचे बैठाएंगे ना, बैरिंग में जहाँ पे बैरिंग का रोल ये जेड रहता है, टू आर एस जेड होता है ना, उसमें चिपक जाएगा बढ़िया से और बढ़िया से फिट नहीं होगा तो आपको दिक्कत हो सकता है। तो आपको थोड़ा डेंड्राइट डालना है। मेरे से भी कभी कभार ऐसे गलती हो जाता है, मैंने थोड़ा डेंड्राइट ज़्यादा डाल देता हूँ। उसके बाद हम जब भी नाट को कस देते हैं फिटिंग करने के बाद बैरिंग बहुत जैम हो जाते हैं, घूम नहीं पाते हैं, तो उसका कारण हमें पता नहीं होता है, फिर से हम खोलना पड़ता है। खोलने के बाद पता चलता है हमने जो डेंड्राइट डाले थे वो बैरिंग में चिपक गया है, इसी वजह से बैरिंग बढ़िया से मूव नहीं कर रहा है। तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान में रख के काम करना है। पीछे वाला बैरिंग हम ठोक लेते हैं, कुछ छोटे ऐसे पाइप आपको लेना है, उसके बाद आप धीरे धीरे करके ठोक के आप बैठ बैठा लेना। आप धीरे धीरे करके हर काम कर सकते हो, थोड़ा टाइम लगता है, जल्दी जल्दी आप काम करोगे ना आपको बैरिंग। आपको एक चीज़ बता देते हैं, जो पीछे वाला eight zero one bearing fitting होता है ना, जो eight zero one bearing fitting होते हैं, उसमें आपको एक चीज़ ध्यान में देना है। क्या चीज़ ध्यान में, उसमें एक बैरिंग जहाँ पे बैठते हैं ना, उसमें एक एडजस्ट होते हैं, उसमें कितना आपको रखना है। आप जब बैरिंग खोलोगे ना, आपको उसमें देख के पता कर लेना है कितना आपको रखना है। ज़्यादा भी नहीं करना, आप कम भी नहीं करना। आप नहीं तो स्केल में आप माप कर सकते हो। मैं बहुत बार काम करता हूँ, मेरे को आइडिया हो गया है कितना उसको रखना है। नहीं तो ज़्यादा कर देंगे तो क्या होगा, रबर अंदर चला जाएगा और कम कर देंगे तो बाहर हो जाएगा। तो आपको वो सही जाएगा बैरिंग को फिटिंग करना है तो आप बढ़िया से बॉडी के बाहर और रबर को आप फिट कर पाओगे। नहीं तो आपका एडजस्ट जो है ना कम ज़्यादा होगा तो आपको थोड़ा बाहर रहेगा ना तो थोड़ा अंदर रहेगा, तो आपको बार बार खोलना पड़ेगा, बैरिंग को एडजस्ट करना पड़ेगा। आपको सही साइज पता चल जाएगा ना तो आपको वो काम जल्दी जल्दी कर पाओगे। नहीं तो क्या होगा, आप जो काम करोगे ना आपको पता भी नहीं चलेगा आपने बैरिंग कहाँ फिटिंग किया है। बाहर फिटिंग होगा तो बॉडी के अंदर बैरिंग नहीं रहेगा, जल्दी जल्दी ख़राब होगा, वाइब्रेशन भी ज़्यादा होगा। तो मशीन आप जो जाके रिपेयर करके देंगे ना उसको नहीं पता होगा आपने मशीन में गलत फिटिंग किया है, तो बैरिंग जल्दी ख़राब हो जाएगा, रबर भी ख़राब हो सकता है, मशीन ख़राब होने से बहुत ज़्यादा हीट होगा, आर्मेचर फील्ड कॉइल भी जल सकता है। तो आपको पता भी नहीं चलेगा आपने गलती किया था। तो हम सभी से रिक्वेस्ट करेंगे जो भी काम करते हो ना प्यार से करना, सही करना। हम आपको जो डिटेल्स बता रहे हैं मैं उसमें कर चुका हूँ, मेरे को पता होता है तो ये आपको वही बात बता रहे हो। मेरे बात आपको विश्वास नहीं हो रहा था, आप फिटिंग करके देखना, आपको वो चीज़ दिखाई देगा।
नया जो मशीन होता है उसमें जो रबर फिट होता है, देखना थोड़ा बाहर होता है। बाहर कहाँ होता है? रबर के ऊपर जो एक बॉर्डर होता है ना, बॉर्डर बाहर होता है। बैरिंग के अंदर बैरिंग बिल्कुल सेम बैठते हैं, थोड़ा बाहर रहता है। इतना थोड़ा बाहर आपको पता चल जाता है, बैरिंग अंदर ही रहता है। तो आपको वो एडजस्ट को देख के फिट करना है, तो मशीन बढ़िया से बढ़िया चलेगा, उसमें कुछ नहीं होगा। बहुत बार जब भी नया बैरिंग फिटिंग करते हैं उसमें गलती हो जाता है। मेरे से भी हुआ था, ऐसे नहीं मेरे से नहीं हुआ है, कभी कभार मेरे से भी ज़्यादा गलती हो जाता है तो बैरिंग को दो तीन बार खोलने के बाद बढ़िया से फिटिंग होता है। आप बहुत ज़्यादा काम करोगे तो आपको गलती कम होगा, कारण आपको हाथों का बैलेंस बन जाएंगे, कितना उसमें रखना है आपको पता चल जाता है। तो हम नाटों को बढ़िया से फिट कर लेते हैं, उसके बाद हम मशीन को आपको चला के दिखाएंगे। मशीन का वायर टूट गया था, हम वायर को फिर से जोड़ने के बाद, सोल्डिंग करने के बाद फील्ड कॉइल को ठीक कर लिया है। उसमें दो बैरिंग ख़राब था, दो बैरिंग मैंने चेंज कर दिए। चेंज करने के बाद मशीन को अच्छे से फिटिंग करने के बाद हम चलाएंगे। कभी कभार कार्बन बहुत ज़्यादा स्पार्क होता है, उसमें कार्बन वाला जो वीडियो है ना हम आपको दिखा दिया। बहुत ज़्यादा स्पार्क होगा तो आप आइकन कंपनी का कार्बन डाल सकते हो, वो बढ़िया से चल जाता है। नहीं तो पहले तो आपको ईयर का कंपनी कार्बन फिटिंग करना है, उसको चला के देखना है उसमें स्पार्क कितना दे रहा है। बहुत ज़्यादा देगा तो आप आइकन कंपनी का कार्बन उसमें डाल सकते हो। आइकन कंपनी का कार्बन नया आर्मेचर नहीं डालना चाहिए, आपका आर्मेचर ख़राब कर सकता है। जो पुराना मशीन होता है उसमें आप उसमें लगा सकते हो। इसमें हम बहुत सारे वीडियो आपको दिखाया है। देखो मैं जो काम सीखे है जितना मेरे से हो पाएगा हम कोशिश करेंगे आपको बढ़िया से बढ़िया काम सिखाने के लिए। मेरे को काम किसी ने नहीं सिखाया था, तो मैं मेहनत करके काम सीखा हूँ। बहुत मशीन में ख़राब कर दिया, ऐसे हर रोज़ काम करता हूँ मैं, तोड़ के काम सीखा हूँ। जो काम होता है ना रियल काम होता है, तो ऐसे ही जो काम होता है ना तो वो प्रैक्टिकल भी होता है। तो आप काम तोड़ के सीखे हो तो आपको हार एक्सपीरियंस होता है। ख़राब करने वाला एक्सपीरियंस भी आपके पास रहेगा, अच्छा वाला एक्सपीरियंस भी आपके पास रहेगा। तो एक बार में हम काम को नहीं सीखते हैं, तो बार बार करना पड़ता है, तभी हम काम को बढ़िया से बढ़िया काम सीख पाते हैं। तो हम जो भी काम सीखे हैं थोड़ा थोड़ा करके आपको देने की कोशिश करेंगे। हर वीडियो में कुछ अलग जानकारी आपको देंगे। तो मेरे दिमाग में भी नहीं रहता है हम कैसे काम करते पहले कैसे किए हैं। तो जब भी काम करते हैं वो थोड़ा बहुत याद आते हैं। तो जितना याद करते हैं जो काम उसमें हम करते हैं ना, तो आपको देने की कोशिश करेंगे। हर वक्त हम एक जैसा काम नहीं कर पाते, करने कर भी नहीं पाते कि उसको मैं याद नहीं रहता कैसे काम किए थे। तो काम करते करते थोड़ा बहुत याद आते हैं, फिर से हम नया कुछ उसमें जोड़ते हैं। ऐसे करके हर रोज़ अलग काम हो जाता है कभी कभार।
DeWalt कंपनी का मशीन बहुत ही हेवी होता है। देखो DeWalt कंपनी का मशीन बहुत ही हेवी होता है, बहुत दिन चलते भी है। ये मशीन बहुत ही दिन चले हैं। जिस बंदे ने मशीन खरीदा वो खुद बोल रहा था ये मशीन छः साल उसने यूज़ किए हैं। तो बाद में उसी का बात हम सुना देंगे, बंगाली में बात करेंगे। हम जहाँ पे काम करते हैं बंगाल है, तो बंगाल में जो कस्टमर होता है बंगाली में ज़्यादा बात करते हैं, तो हम उसको बातें आपको सुना देंगे लास्ट में। ये मशीन छः साल से चल रहा है। ये मशीन DeWalt कंपनी का ओरिजिनल आर्मेचर है। जिस बंदा का मशीन है बहुत ज़्यादा मशीन को मेंटेनेंस करता है, थोड़ा सा भी ख़राब होता है ना वो मेरे पास लेके आता है, उसमें हमें अच्छे से अच्छे रिपेयर करके उसको देना पड़ता है। कुछ भी सामान ख़राब होगा तो वो बोल देते हैं मेरे को बढ़िया से मशीन रिपेयर करके दो, आपका कुछ भी सामान लाएंगे तो आप उसमें चेंज कर दो। मशीन को मैंने फिट कर लिया, आप फिटिंग सो देखिए, देखिए ऐसे करके मैंने उसको फिटिंग कर दिया। पहले जैसे था ऐसे ही है। तो फिटिंग करने के बाद हम मशीन को चला के आपको दिखाएंगे। तो मशीन को हम फिटिंग कर लेते हैं बढ़िया से। फिटिंग करने के बाद आपको हम मशीन को चला के दिखाएंगे। DeWalt कंपनी का मशीन बहुत ही हेवी होता है। तो मशीन आप बहुत ज़्यादा रफली यूज़ करना चाहते हो तो आप DeWalt कंपनी का मशीन खरीद सकते हो। और मेरे को सबसे अच्छा अभी जो मशीन लगा है DeWalt से भी बेस्ट मेरे को डोंगचंग कंपनी का मशीन मेरे को बेस्ट लगा। देखो आपको बेस्ट होने का जो वीडियो है ना, मैं डोंगचंग कंपनी का एक angle grinder का वीडियो में बढ़िया से तैयार किया है, आप उसको देख सकते हो। DeWalt से भी बढ़िया मेरे को लगा। DeWalt से कंपनी का जो फील्ड है ना बहुत ज़्यादा चलने से थोड़ा वाइब्रेट होने से उसमें फील्ड थोड़ा गड्ढा हो जाता है, तो वाइब्रेट भी होता है, उसका फील्ड ख़राब भी हो जाता है। डोंगचंग कंपनी मशीन में ऐसे कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। मशीन में कुछ भी वाइब्रेशन नहीं होगा। ये मशीन चलने से थोड़ा वाइब्रेशन होता है। DeWalt कंपनी में मशीन वाइब्रेशन होता है, डोंगचंग कंपनी मशीन में वाइब्रेशन आपको दिखाई नहीं देगा। तो देखो जो अच्छा होता है हमें अच्छा बोलना है। DeWalt कंपनी बेस्ट होता है, बहुत ही बढ़िया मशीन है, ऐसे नहीं है DeWalt अच्छे नहीं है। तो मेरे को DeWalt भी पसंद है, DeWalt से भी अच्छा मेरे को जो लगा डोंगचंग कंपनी का eight zero one angle grinder machine लगा। क्यों बढ़िया है उसका वीडियो मैंने बनाया है, आप देख लीजिए। मेरे को जो अच्छा लगा वो हम बता रहे हैं, आपको जो भी अच्छा लगे आप खरीद सकते हो। मशीन को हम सीरीज में टेस्ट कर रहे हैं, मशीन सीरीज में टेस्ट हो रहा है अभी, ठीक है। तो हम डायरेक्ट लाइन में मशीन को चला रहे हैं।
मशीन का मैंने बैरिंग चेंज किया है। बैरिंग चेंज करने के बाद मशीन का साउंड थोड़ा चेंज हुआ है। ये मशीन बहुत दिन से चल रहा है, फिर भी आपको साउंड सुन के नहीं लगेगा मशीन छः साल हुआ है। लग रहा है मशीन एक दो साल का ही मशीन है, नहीं तो छः महीने का मशीन है। ये मशीन को बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस करते हैं और आप भी मशीन बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस करोगे ना, उसका सामान कुछ भी ख़राब नहीं होगा। तो आपको हर मशीन को मेंटेनेंस करना चाहिए। बढ़िया से बढ़िया आप मेंटेनेंस करोगे ना, मशीन बहुत ज़्यादा दिन चलेगा। ऐसे नहीं आपको मशीन का ग्रीस जल्दी चेंज नहीं करोगे ना, उसमें गियर भी ख़राब हो जाएगा, बैरिंग थोड़ा ख़राब हो जाएगा तो उसमें साउंड भी आएगा। तो मशीन को आपको जितना ज़्यादा मेंटेनेंस रखोगे ना, वो उतना ज़्यादा दिन चलेगा। हर चीज़ में तो होता है ना, आप जितना ज़्यादा उसको देखभाल करोगे वो उतना ज़्यादा दिन यूज़ कर पाओगे। तो ये चीज़ का मशीन है, बहुत प्यार से इसको रखते हैं, इसीलिए मशीन बहुत ज़्यादा दिन चलते भी है। तो मशीन हम उसको दे देते हैं और उसको बातें भी आपको सुना देते हैं।
হ্যালো বন্ধু, এই মেশিনটা যার মেশিন তাকে আমি সারিয়ে দিয়েছি। তো এই মেশিনটা বলছে ছ বছর ধরে চালাচ্ছে, তার কাছ থেকে শুনে নিন, বলুন।
এই তো ছ বছর ধরে চলছে মেশিন।
ছ বছরই চলছে?
হ্যাঁ।
দেখুন নিজে বলছে ছ বছর চলছে। কত বছর আগে কিনেছিলেন?
দু হাজার ষোলো সালে।
দু হাজার ষোলো সালে কিনেছিল, এখনও মেশিনটা চালাচ্ছে। মেশিনটা শুধু মেনটেন্স ভালো রেখেছে, খারাপ হলেই মেশিন সঙ্গে সঙ্গে ব্যারিং চেঞ্জ করে নেয়। এরকম যদি আপনারা মেশিন চেঞ্জ করে থাকেন, আর্মেচারও অনেক দিন চলতে থাকবে।